Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब दोस्तों। एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही आसान तरीके से besan ki burfi. सर्दियाँ स्टार्ट हो गई हैं और besan ki burfi खाना बहुत ही बढ़िया लगता है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ये बढ़िया सी रेसिपी अपने घर पर झटपट से किस तरह से बनाएंगे और इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो फ्रेंड्स, मैं जिन चीज़ों का इस्तेमाल करने वाली हूँ आपको मैं दिखा रही हूँ। आप इसी तरह से इसी रेशो से आप अगर besan ki burfi बनाते हैं ना तो आपकी besan ki burfi कभी भी ख़राब नहीं बनेगी, कभी भी बेस्वाद नहीं बनेगी। तो चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैं किन किन चीज़ों का इस्तेमाल करने वाली हूँ। तो ये देखिए, मैंने लिया है बेसन। बेसन जो रेगुलर बेसन घर पर होता है ना, वही बेसन है। ये मैंने 400 ग्राम के करीब लिया है बेसन और 400 ग्राम ही मैं ले रही हूँ चीनी यानी कि शुगर। जितना मैं बेसन का इस्तेमाल करूँगी उतना ही मैं चीनी का भी इस्तेमाल करूँगी। और ये है घी। घी मैं ले रही हूँ 300 ग्राम। तो यानी कि 400-400 ग्राम मैंने वो दोनों चीज़ें ली है और घी लिया है 300 ग्राम। 4 बड़े चम्मच मैं लूँगी सूजी, बारीक वाली सूजी है क्योंकि हमें दानेदार besan ki burfi बनानी है ना, तो इसलिए सूजी का इस्तेमाल जरूर कीजिए। और ये कुछ ड्राई फ्रूट्स मैंने लिए हैं जिसमें मैंने मगज, काजू, बादाम और पिस्ता का इस्तेमाल किया है। इसका बाद में हम इस्तेमाल करेंगे। और ये है 1 बड़ा चम्मच के करीब हरी इलायची का पाउडर यानी कि ग्रीन कार्डमम पाउडर। तो ये सभी चीज़ों का हम इस्तेमाल करके बनाएंगे बढ़िया सी besan ki burfi. तो चलिए फ्लेम ऑन करते हैं और रख देते हैं उसके ऊपर कढ़ाई और स्टार्ट करते हैं besan ki burfi बनाना। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, हमने जो सूजी ली है ना 4 बड़े चम्मच, उसे हमें ड्राई रोस्ट करना है क्योंकि सूजी को थोड़ा सा भूनने में टाइम ज़्यादा लगता है। तो पहले आप सूजी को थोड़ा सा भून लीजिए, 2 मिनट के लिए आप इसे भूनिएगा और भूनेंगे हम इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर। सारा काम हमें लो फ्लेम पर ही करना है फ्रेंड्स। अगर आप थोड़ा मोटे तले का बर्तन ले रहे हैं ना तो आप इसकी फ्लेम मीडियम कर सकते हैं या लो टू मीडियम कर सकते हैं, लेकिन अगर थोड़ा पतला बर्तन ले रहे हैं तो आप इसे लो फ्लेम पर ही भूनिएगा। तो वैसे भी अच्छी तरह से भून जाता है अगर लो फ्लेम पर हम इसे भूनते हैं तो। तो देखिए 2 मिनट हो गए हैं मुझे भूनते हुए सूजी, थोड़ा सा कलर भी चेंज हो गया और खुशबू भी आ रही है। अब हम डालेंगे इसमें घी। तो घी की मात्रा आपको कम ही रखनी है अगर बेसन और चीनी से, तो ज़्यादा आपको घी नहीं इस्तेमाल करना है। अगर आप 300 ग्राम की जगह अगर 250 ग्राम का भी इस्तेमाल करेंगे ना, तब भी आपकी besan ki burfi बढ़िया जम मतलब बनकर तैयार होगी। तो साथ में अब डाल देंगे हम इसमें हमारा बेसन। बेसन को मैंने पहले से ही अच्छी तरह से छान लिया है और जिससे हम कढ़ी वगैरह बनाते हैं या पकौड़े बनाते हैं ना, वही बेसन है, पतला वाला मतलब कि बारीक बेसन है। तो इसीलिए मैंने इसमें सूजी का इस्तेमाल किया है ताकि दानेदार हमारा besan ki burfi बने। तो बस अब इसे हमें भुनना है।
तब तक भुनेंगे जब तक इसका हल्का सा कलर ना चेंज हो जाए और बढ़िया सी खुशबू ना स्टार्ट हो जाए आनी। तो देखिए अभी आपको घी थोड़ा कम लग रहा है ना, लेकिन कम नहीं है। जैसे जैसे हमारा बेसन भुनता जाएगा ना तो घी इसमें से अलग होता जाएगा। तो भूनेंगे इसे, चलाते रहेंगे लगातार। तो फ्रेंड्स, आपको विंटर में अगर besanki burfi बनानी है ना, तो अगर आप इस तरीके से बनाते हैं ना तो आपकी besanki burfi बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। बिल्कुल भी मेहनत ज़्यादा नहीं है, ना ही हम ज़्यादा सामान का इस्तेमाल कर रहे हैं। कम से कम इन इंग्रेडिएंट्स में हम इसे बनाकर तैयार करेंगे। तो लगातार चलाते रहेंगे और इसे भूनते रहेंगे। फ्लेम अभी भी लो है क्योंकि कढ़ाई काफ़ी गर्म हो जाती है, आराम से ये भुनता चला जाएगा बेसन। तो चलिए मैं आपको भून कर फिर दिखा देती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगे ना तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और ये देखिए घी इसमें से मेल्ट होना स्टार्ट हो गया है, आप देख ही रहे हैं ना। तो आप ज़्यादा इसमें घी बिल्कुल मत डालिएगा, लगातार चलाते रहेंगे इसे। बेल का बटन भी प्रेस करना मत भूलिएगा क्योंकि नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। बिल्कुल सिंपल वे में मैं सारी वीडियोस बनाती हूँ फ्रेंड्स, रेसिपीज़ बनाती हूँ, आप इसे ज़रूर देखिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो अब देखिए बेसन हमारा भुन चुका है, आप देख रहे हैं बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आनी स्टार्ट हो गई है और कलर भी इसका चेंज हो गया है। अब कैसे पता लगेगा कि हमारा जो बेसन है आ, फ्राई हो चुका है, रोस्ट हो चुका है कि नहीं हो चुका या भुन चुका है? तो हम क्या करेंगे, एक कटोरी में लेंगे पानी, तो पानी के छींटे इसके ऊपर मारेंगे और जब छन की आवाज़ आएगी ना तो समझ लीजिए हमारा बेसन अच्छी तरह से भुन चुका है। तो मैं ले लेती हूँ पानी। तो लीजिए मैं आपको दिखा देती हूँ। थोड़ा सा मैंने इसमें फूड कलर भी ऐड कर दिया है ताकि इस besanki burfi का कलर बहुत अच्छा हो जाए। अभी आपको ये कलर नहीं दिखाई देगा येलो, लेकिन बाद में जब हम इसमें चाशनी ऐड करेंगे ना तब आपको दिखाई देगा। तो देखिए मैंने पानी के छींटे मार दिए हैं और मुझे तो छन की आवाज़ आ गई है, लेकिन आपको नहीं आई। आ, तो ये देखिए बेसन हो गया हमारा बिल्कुल तैयार भुनकर। इसे मैं रख दूंगी साइड पर और थोड़ा सा ठंडा भी होने देते हैं। और पहले देखिए साइड पर अगर रखने से पहले इसे चलाते रहिएगा क्योंकि कढ़ाई काफ़ी गर्म है तो बेसन कहीं नीचे लग ना जाए। तो मैंने काफ़ी चला लिया है, तो मैं इसे रख देती हूँ साइड पर। और इस फ्लेम के ऊपर रखेंगे अब हम एक और पैन, क्योंकि हमें बनानी है चाशनी। तो चाशनी बनाना भी बहुत सिंपल है, बिल्कुल भी टफ नहीं है। तो 400 ग्राम के करीब मैंने चीनी ली है।
आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन परफेक्ट रेशो है 400 ग्राम अगर आप बेसन ले रहे हैं तो चार चार सौ ग्राम ही आप चीनी लेंगे। अब देखिए, जिस बर्तन में हमने चीनी ली है उसका आधा उसका आधा हम पानी का इस्तेमाल करेंगे। ज़्यादा पानी बिल्कुल नहीं इसमें जाएगा। देखिए, हमें चाशनी बनानी है एक से डेढ़ तार की, तो इसलिए पानी इसमें कम से कम रखिएगा और झटपट से बन जाती है, इसमें ज़्यादा समय नहीं लगता है। चीनी मेल्ट होने के बाद कम से कम तीन से चार मिनट में हमारी या पाँच मिनट में हमारी जो चाशनी है ना बिल्कुल तैयार हो जाती है। एक से डेढ़ तार की चाशनी बनती है। चाशनी को अच्छी तरह से पकाना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। अगर आप अच्छी तरह से चाशनी पका लेते हैं तो आपकी burfi बहुत अच्छी तरह से जमेगी। तो देखिए, चीनी चीनी बिल्कुल अच्छी तरह से मेल्ट हो गई है। अब बस इसे हमें पकाना है कम से कम चार से पाँच मिनट। फ्लेम इसकी बिल्कुल हाई है, हाई फ्लेम पर ही हम इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। पहले अच्छी तरह से बेसन को भूनना है। बेसन अच्छी तरह से भुना हुआ होना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। उसके बाद चाशनी अच्छी तरह से पकी हुई होनी चाहिए। चेक कर लेते हैं, ये देखिए हल्की हल्की तार आनी स्टार्ट हो गई है। अभी भी दो मिनट हमें और लगेंगे इसे पकाने में, तो पका लेते हैं। उसके साथ हम इसमें डालते हैं हरी इलायची का पाउडर, थोड़ा ये भी पक जाएगा इसमें चाशनी में, खुशबू ज़बरदस्त आएगी। तो मिक्स करेंगे और दो मिनट में चाशनी को और पकाऊंगी। अगर चाशनी कच्ची रहेगी ना फ्रेंड्स तो आपकी burfi कभी नहीं जमेगी, इस बात का आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा। चाशनी अच्छी तरह से पकनी बहुत ज़रूरी है। तो लीजिए, मैंने चेक कर लिया है, एक से डेढ़ तार इसमें बननी स्टार्ट हो चुकी है। बस चाशनी हमारी बिल्कुल तैयार है। फ्लेम करेंगे हम इसकी ऑफ और अब हम बेसन वाली जो कढ़ाई है ना वो इसके ऊपर ले आएंगे फ्लेम के ऊपर और इसे साइड पर रखते हैं। तो लीजिए, बेसन वाली कढ़ाई मैंने रख दी है। अब डालते हैं इसमें गर्मा गर्म चाशनी। और देखिए फ्रेंड्स, इसे हमें लगातार चलाना है, तब तक चलाना है जब तक इसमें चाशनी और बेसन बिल्कुल एक सार ना हो जाए। लगातार चलाते रहेंगे। अगर आपको लगेगा कि चाशनी इसमें थोड़ी ज़्यादा है या पतली है तो आप इसे फ्लेम ऑन करके थोड़ा सा और चला सकते हैं, दोनों चीज़ों को थोड़ा और पका सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। तो देखिए अब कलर कितना बढ़िया आ गया, क्योंकि मैंने इसमें येलो फूड कलर ऐड किया था। ऑप्शनल है, अगर डालना चाहते हैं तो डालिए, अदरवाइज स्किप कर सकते हैं। तो एक सार हो चुका है, चाशनी और बेसन बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं, देख रहे हैं ना आप। अब जमने वाली कंसिस्टेंसी में ये पहुंच चुकी है हमारी burfi, burfi का बैटर। तो मैंने देखिए एक ट्रे ली है, उसमें मैंने अच्छी तरह से घी को ग्रीस कर लिया है।
आप थाली भी ले सकते हैं या परात छोटी भी ले सकते हैं, जिसमें भी आपको इसे जमाना है जमा सकते हैं। तो मैं डाल देती हूँ इस ट्रे में सारा मिक्सचर। तो डाल दिया मैंने मिक्सचर। अब इसे ऊपर से गार्निश करेंगे हम ड्राई फ्रूट के साथ जो हमने रखे हुए थे, जिसमें मगज है, पिस्ता है, काजू है, बादाम है, कट करके लिया है मैंने सभी कुछ। तो अच्छी तरह से इसके ऊपर स्प्रिंकल कर देंगे। तो फ्रेंड्स, इसे मैं कम से कम एक दो घंटा ठंडा होने दूंगी, उसके बाद मैं आपको कट करके दिखाऊंगी कि ये हमारी burfi कैसी बनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दो घंटे हो गए हैं, लेकिन जमने वाली कंसिस्टेंसी तक आ गई है, लेकिन अभी पूरी तरह जमी नहीं है। तो इसे मुझे कम से कम दो तीन घंटे और रखना पड़ेगा, लेकिन मुझे फटाफट से आपको दिखाना है। तो हम क्या करेंगे, इसे कट लगाते हैं, कट्स लगा देते हैं। और ये देखिए कितनी अच्छी तरह से ये कट्स लग रहे हैं, आप देख रहे हैं ना। और जब ये अच्छी तरह से जम जाएगी तो ये हमारी burfi बहुत टेस्टी बनेगी। तो लीजिए, मैंने कट्स लगा दिए हैं। अब जमने के बाद इसे हम सभी burfi को निकाल लेंगे। तो कैसी लगी हमारी रेसिपी? अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ।